नमस्कार आप देख रहे हैं स्वामी नूज मैं हूँ रुपेंद्र मंगलवार को शेहर भर में करवाचोत का पर्व, उमंग, उल्लास और परमप्रा के साथ मनाया गया स्वागिनों सहीत नवव भाइताओं और युवतियों ने निर्जला वरत कर पती परिवार की देरगायू सहीत सुक समर्दी की कामना की शिव और मागोरी से पूजा अर्चना कर पती की लंबी उम्र मांगते हुए महिलाओं ने पूरे दिन निरहार, निर्जला वरत रखा और रात को चंदर भगवान के दर्शनकार अपने उपवास को खुला रात में जैसे ही चांद नजर आया, सुआगिनों ने चलनी में से चांद के दर्शन किये, पती ने अपनी अर्धरांगनियों को जल पिला कर उनका उपवास खुलवाया मंगलवार को दिन भर घरों सहीत अनेक मंदिरों पर चौत माता के अनुष्ठान में सैपतनीक पतियों ने भी सलिया पती की लंबी उम्र और परिवार में खुशाली के लिए मनाये गए करवा चौत वरत पर अपने अपने उदगार व्यत करते हुए विवायताओं ने बताया आज पती की लंबी आयो के लिए वरत रखा जाता है और इसमें सब लेडिस सुहागन जो होती है वो अपनी पती की लंबी आयो के लिए वरत रखती है और पूजा करती है और शाम को ना अज ये मंदि में पूजा करके आरती सुनके चान को और रख देखके वरत खुलती है आज करवाचोत का वर्त रखाया, सभी सुवागन महिलाएं करवाचोत का वर्त रखती है और सुबे से भूकी प्यासी रहती है और फिर कानी सुनती है मंदिर में आके, कानी के बाद बाद में चाय पिती है और शाम को चान देके, रख देके और खाना खाती है आज करवाज होते हैं और इसमें अपने पती के लिए वरत रखा जाता है मैंने भी अपने पती के लिए वरत रखा है ताकि उनकी लंबी उम्मेरों खुशियां पाएं हमेशा निरोग रहें और बस हम दोनों साथ में खुश रहें चमार घाटी इस्तित चोथ माता मंदिर में शुकरवार सुबह से ही श्रधालू महिलाओं का ताता लगा रहा इस पूजा का महिलाओं कि पती की लंबी उमर की दूआ मांगते हैं कि यह करवा चोथ का वरत रहता है इसको पती की लंबी उमर के लिए करना चाहिए और अच्छा लगता है वरत करते हैं जर में खुशियां रहती है मंगलवार को अजेनगर इस्तित पारवती उध्यान में सिंधी और पंजाबी समाज की महिलाओं ने सामुहिक रूप से करवा चोथ का वरत उपास करते हुए पूजन किया सबी विवायताएं सथ समवर का रहतों में पूजा का थाल सजाए उध्यान में आई और चोथ माता की कहथा का वाचन और शरवन कर पती और परिवार की दिरगायों की काम ना की कि करवा चौत का त्योहार विवाहित मैलाओं के लिए ही होता है। इस त्योहार को मनाते हुए अपने स्वाग की लंबी ओम्र और परिवार में खुशाली की चोत माता से प्रात्ना की जाती है। रात को चांद का दर्शन कर उपवास खोला जाता है, दिन भर निर्जला रहने के बाद पती के हातों ही जल ग्रेन कर वरत पुरा होता है. पती को चुबी तो एक साल पूरा वो ब्रत को अपने पती को कष्ट सहना पड़ा, तो अपने पती को कष्ट ना हो, उसके लिए ही ये मतला उनके शुब कामना के लिए, लंबी उमर के लिए कामना की जाती है. करवा चूत का व्रत सभी सुहाग ने अपने पती की लंबी उमरों उनकी मंगल कामना के लिए रखती है इस दिन सब लोग पूरा दिन पानी नहीं पीती है और आत को चंद्रमा को अर्ध्य देने के बाद जल का सेवन अपने पती के आतों से करती है उनका दर्शन करती है और उसके बाद व्रत को व्रत का संपूरन करती है व्रत को खोलती है आज फास इसलिए रखा चाता है ताकि हमारे पती लंबी उमरों जी सके हमारा साथ दे सके प्ति के पूजह मता प्रशाद करते हैं होता है वो सब यहाँ पर लेक्या आते हैं